आज हम मिक्सचर चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। ये क्वेश्चन सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए हम एलिगेशन मेथड का यूज करके क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, साठ रुपये पर केजी की चाय को नब्बे रुपये पर केजी की चाय के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण का मूल्य बहत्तर रुपया पर केजी हो जाए। यहाँ पे दो तरह की चाय है, एक है तिरसठ रुपया पर केजी और दूसरा है नब्बे रुपया पर केजी। यहाँ पे बोला गया है कि इन दोनों को मिलाना है और किस अनुपात में मिलाना है, मतलब यहाँ पे रेशियो निकालना है और वो जो मिश्रण बनेगा उसका दाम होना चाहिए बहत्तर रुपया पर केजी। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे हम एलिगेशन मेथड का यूज करेंगे। जैसे पहला जो मिश्रण है वो तिरसठ रुपया पर केजी है और दूसरा जो मिश्रण है वो नब्बे रुपया पर केजी है और हमें इसे इस अनुपात में मिलाना है कि इसका दाम जो है वो बहत्तर रुपया पर केजी हो जाए। बहत्तर को हम मिडिल में रख सकते हैं। यहाँ पे क्रॉस माइनस करेंगे, जैसे यहाँ पे बहत्तर से जब तिरसठ को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे नौ मिलेगा। उसी तरह नब्बे से अगर हम बहत्तर को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे अठारह मिलेगा। यहाँ पे जो दो नंबर मिलेगा यही हमारा रेशियो होगा। जैसे यहाँ पे अठारह और नौ मिला है, इसे हम कटाएंगे, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, दो अनुपात एक जो है वो हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। मतलब तिरसठ रुपया पर केजी की चाय और नब्बे रुपये पर केजी की चाय को आपस में मिलाने पर दो अनुपात एक के अनुपात में अगर हम मिलाएं तो वो बहत्तर रुपया पर केजी दाम से बिकेगा। तो ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर दो अनुपात एक, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक दुकानदार तीस रुपये पर केजी के चावल को चालीस रुपये पर केजी के चावल के साथ किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण का मूल्य तैंतीस रुपया पर केजी हो जाए। यहाँ पे क्वेश्चन में एक चावल है जो तीस रुपया पर केजी है, तीस रुपया पर केजी, और दूसरा चावल है चालीस रुपया पर केजी। यहाँ पे बोला गया है चावल का मूल्य कितना होना चाहिए, तैंतीस रुपया पर केजी होना चाहिए, और किस अनुपात में मिलाना है ये हमें निकालना है। तो यहाँ पे पहले वाले चावल का मूल्य है तीस रुपया पर केजी, दूसरे वाले चावल का मूल्य है चालीस रुपया पर केजी, और हमें बनाना है कितना, तैंतीस रुपया पर केजी के हिसाब से बेचना है इन दोनों चावल को मिला के। तो इसे लिखेंगे बीच में। यहाँ पे क्रॉस माइनस करेंगे, यहाँ पे जब माइनस करेंगे तैंतीस से तीस को तो हमें यहाँ पे तीन मिलेगा, और यहाँ पे चालीस से तैंतीस को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे सात मिलेगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा सात अनुपात तीन। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। सात अनुपात तीन के अनुपात में अगर मिलाए तो वो चावल तैंतीस रुपया पर केजी के हिसाब से हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन बार बार सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में रिपीट किए जाते हैं। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में बोला गया है कि छत्तीस रुपया पर लीटर की दूध के साथ पानी किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण का मूल्य बाईस रुपया पर लीटर हो जाए। यहाँ पे बोला गया है कि छत्तीस रुपया पर लीटर दूध है, दूध का मूल्य दिया गया है छत्तीस रुपया पर लीटर और यहाँ पे बोला गया है कि हमें बनाना है अट्ठाईस रुपया पर लीटर के हिसाब से। तो यहाँ पे हम पानी का मूल्य जीरो रुपया पर लीटर लेके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मिश्रण बनाना है हमें अट्ठाईस रुपया पर लीटर वाला, अट्ठाईस रुपया पर लीटर। तो यहाँ पे छत्तीस रुपया पर लीटर दूध है और यहाँ पे पानी का मूल्य हम लेंगे जीरो और मिश्रण को बनाना हमें अट्ठाईस रुपया पर लीटर। तो यहाँ पे अट्ठाईस मिडिल में लिखेंगे। यहाँ पे जब हम छत्तीस से अट्ठाईस को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे आठ मिलेगा। उसी तरह यहाँ पे जीरो से अट्ठाईस को माइनस करेंगे या फिर अट्ठाईस से जीरो माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा अट्ठाईस। यहाँ पे अनुपात क्या होगा, अट्ठाईस अनुपात आठ। इसे कटाएंगे चार से दो बार में, ये सात बार में, मतलब सात अनुपात दो जो है वो हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। सात अनुपात दो के अनुपात में अगर दूध और पानी का मिश्रण बनाया जाए तो अट्ठाईस रुपया पर लीटर के हिसाब से उसे बेच पाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि चौदह दशमलव चालीस रुपये पर के जी के गेहूं को ग्यारह दशमलव चालीस रुपये पर के जी के गेहूं के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण का मूल्य बारह दशमलव साठ रुपये पर के जी हो जाए। यहाँ पे जो पहला गेहूं है उसका मूल्य है चौदह दशमलव चालीस रुपया और दूसरा वाला जो है उसका मूल्य है ग्यारह दशमलव चालीस रुपया। बोला गया है कि इन मिश्रण को मिला के बनाना है बारह दशमलव साठ रुपये पर के जी वाला। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रॉस माइनस करेंगे जब, तो यहाँ पे इस तरह माइनस करेंगे। बारह दशमलव साठ से जब हम ग्यारह दशमलव चालीस को माइनस करेंगे तो यहाँ पे एक दशमलव दो बचेगा, मतलब एक दशमलव बीस, एक रुपया बीस पैसा। और यहाँ पे चौदह दशमलव चालीस से बारह दशमलव साठ को माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे एक दशमलव आठ मिलेगा, मतलब एक रुपया अस्सी पैसा। यहाँ पे एक दशमलव दो अनुपात एक दशमलव आठ हमें मिलेगा। इसे हम नॉर्मल हिसाब से अगर सॉल्व करें तो बारह बटा दस अनुपात अट्ठारह बटा दस हो जाएगा। ये दस दस आपस में कट जाएगा, छः से दो बार में बारह कटेगा और छः से तीन बार में अठारह कटेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा दो अनुपात तीन। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। उस गेहूं को दो अनुपात तीन के अनुपात में मिलाए तो मिश्रण का मूल्य बारह दशमलव साठ रुपया पर किलो हो जाएगा। दो दशमलव तीन जो है वो ऑप्शन बी में दिया गया है, तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार रिपीट किए जाते हैं। एलिगेशन मेथड मिक्सचर वाले क्वेश्चन को बनाने का बहुत ही आसान तरीका है।